अस्सलाम वालेकुम, मैं homeopathic doctor Erum Butt, vice chairperson COH Pakistan. आज का जो हमारा टॉपिक है वो हमारी होम्योपैथिक मेडिसिन काली बाई क्रोमिकम है। उर्फ़ आम में इसे काली बाई कहा जाता है। एक पोलीक्रेस्ट रेमेडी है और अगर आप केस रेपर्टराइज़ करते हैं, यानी आप सिंगल रेमेडी या अल्टरनेटिव मेडिसिन इस्तेमाल करवाते हैं, तो आपने अक्सर नोट किया होगा कि काली बाई आलमोस्ट हर मर्ज़ में तजवीज़ की गई होती है। उसकी बेसिक वजह यही है कि एक तो ये काली बाई जो है ये एक पोलीक्रेस्ट रेमेडी है, दूसरे इसमें फिर सिफिलिस मियाज़म भी मिलता है, इसमें हमें साइकोसिस मियाज़म भी मिलता है। यही वजह है कि क्लिनिकली हम इस दवा को चाहे महदूद पैमाने पर इस्तेमाल करें, वैसे ये एक पोलीक्रेस्ट रेमेडी है। और मैं आज आपको इस पॉलीक्रेस्ट रेमेडी के क्लिनिकल यूजेस बताऊंगी और क्लिनिकली भी मैं इस दवा को उसी चीज़ के ऊपर फोकस करूंगी जिसके लिए एक तो ये क्लिनिकली इस्तेमाल होती है और दूसरी जिसकी वजह जिसके लिए ये शोहरत रखती है। ये दवा जो है रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स के ऊपर बेतहाशा असर रखती है। लिहाजा हमारे निज़ाम तनफ़्फ़ुस से मुतल्लिक, हमारे फेफड़ों के हवाले से, हमारी ब्रोंकाई के हवाले से, हमारे हलक के हवाले से, नाक के हवाले से जितनी भी इलामात या जितने भी इमराज आते हैं वो सारे के सारे इस दवा में पाए जाते हैं। इस दवा का ख़ास असर जो है वो हमारी म्यूकस मेम्ब्रेन के ऊपर और हमारे एयर पैसेजेस के ऊपर है, यानी हमारी जो हवा की नालियाँ या सांस लेने वाले हमारे जो रास्ते हैं उसके ऊपर इस दवा का ख़ास असर है। जैसे कि हमारे हमारा नाक है, हमारा हलक है, हमारी ब्रोंकाए हैं, हमारी हमारे लंग्स हैं, इनके ऊपर इस दवा का ख़ास असर है। वैसे तो ये दवा जिस तरह मैंने आपको कहा कि पोलीक्रेस्ट रेमेडी है, जिस्म के हर हिस्से पे असर करती है, कान के ऊपर, आँखों के ऊपर, मैदे के हवाले से, जोड़ों के हवाले से। तो मैं आपको सबके हवाले से नहीं बताऊंगी, मैं आपको सिर्फ रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के हवाले से और चंद चीदा चीदा जो इसकी ख़ास अलामत है उनका मैं ज़िक्र करूँगी। लेकिन मैं आपको एक इसका मेन करेक्टरिस्टिक बताऊँगी जो जिस मर्ज़ के साथ पाया जा रहा होगा वहाँ आप काली बाई को इस्तेमाल करवा सकते हैं।
काली बाई का एक जो कह लीजिए कि मेन पॉइंट है जिसके ऊपर काली बाई फोकस करती है, वो क्या है कि इसके जितने भी म्यूकस मेम्ब्रेन से होने वाले डिस्चार्जेस हैं, और ये बात मैं आपको बहुत दफ़ा बता चुकी हूँ कि हमारे जिस्म में हर जगह म्यूकस मेम्ब्रेन्स पाई जाती हैं। तो जितने भी म्यूकस मेम्ब्रेन से होने वाले डिस्चार्जेस हैं वो थिक होते हैं, गाढ़े होते हैं, स्टिकी होते हैं, चिपकने वाले होते हैं, रोपी होते हैं, एक तार या रस्सी नुमा एक शक्ल बनाते हैं, टफ होते हैं, सख्त होते हैं। यानी एक तो चिपकने वाले होते हैं, दूसरे सख्त होते हैं कि आपने अगर नाक सुनका है या आपने बलगम फेंकी है तो वो नज़ला या वो नाक जो आप फेंक रहे हैं वो आपके नाक के साथ चिपकेगा, आपने जो बलगम फेंकी है वो आपके होंठों के साथ चिपक जाएगी और वहाँ से चिपक कर फिर लटक जाएगी, एक तार बना देगी। फिर ये जितने भी डिस्चार्जेस होते हैं सारे येलो ग्रीन होते हैं, आपके जिस्म के हिस्सों के साथ चिपक जाते हैं जहाँ से निकल रहे हैं। यानी ये डिस्चार्ज अगर वजाइना से leucorrhea की मानंद निकल रहे हैं तो वहाँ पर भी ये leucorrhea जो है एक तार बनाएगा, वजाइना के साथ चिपक जाएगा और आसानी के साथ साफ़ नहीं होगा और आपको इसको बाकायदा प्रॉपर साफ़ करना पड़ेगा। तो ये जो इसका थिक होना, स्टिकी होना, एक रस्सी बनाना, फिर येलो ग्रीन होना, जिस्म के साथ चिपक जाना, ये काली बाई का एक ऐसा करेक्टरिस्टिक है जिसकी बुनियाद पर आप काली बाई को किसी भी मर्ज़ में इस्तेमाल कर सकते हैं। क्यों? म्यूकस मेम्ब्रेन आपके जिस्म में हर जगह पाई जाती हैं, आपके मैदे में म्यूकस मेम्ब्रेन्स पाई जाती हैं, ड्यूडेनम में पाई जाती हैं, आपके मुंह के अंदर म्यूकस मेम्ब्रेन्स पाई जा रही हैं, आपके जितने भी सिस्टम हैं वहाँ पर म्यूकस मेम्ब्रेन्स पाई जाती हैं। तो जहाँ जहाँ इस तरह के सिम्टम्स आपको मिलते हैं कि थिक स्टिकी रोपी और stringy tough yellow green mucus discharge आपके सामने आ रहे हैं, वहाँ काली बाई आएगी। और क्लिनिकली यही वजह है कि काली बाई का ज़्यादा इस्तेमाल जो है वो respiratorysystem के हवाले से किया जाता है। यानी आपका जो respiratorysystem है उसमें अगर आप नज़ले ज़ुकाम का शिकार हो जाते हैं, पुराना नज़ला ज़ुकाम है, आपका नाक बंद रहता है, आपका ज़ुकाम बिगड़ गया हुआ है, तो वहाँ हम काली बाई को इस्तेमाल करवाएंगे। मैं आगे चल के आपको नाक के हवाले से इसके करेक्टरिस्टिक सिम्टम्स बताती हूँ कि हम इसको कहाँ कहाँ इस्तेमाल करवाते हैं। नाक के ऊपर आने से पहले मैं आपको बता दूँ कि ये दवा जो है सिफिलिस मर्ज़ में इस्तेमाल होती है और साइकोसिस मर्ज़ में भी इस्तेमाल होती है। ख़ास तौर पर अगर जोड़ों के दर्द जो हैं सिफिलिस की वजह से आ रहे हैं तो वहाँ हम इस दवा को इस्तेमाल करवाते हैं।
फिर अगर सिफिलिस दूसरे दर्जे में या तीसरे दर्जे में मर्ज़ दाखिल हो गया है तो वहाँ पर भी सेकेंडरी और तीसरा दर्जा जो सिफिलिस का आता है वहाँ इस दवा को इस्तेमाल करवाया जाता है। सिफिलिस के मैं मैं सिफिलिस के ऊपर अपना लेक्चर कर चुकी हूँ, फिर भी मैं आपको बता दूँ कि सिफिलिस में ये होता है कि हड्डियों में दर्द पाया जाता है, हड्डियों में गांठें बन जाती हैं, नाक से बू आती है, बुखार होता है, मुख्तलिफ़ रैशेज़ होना शुरू हो जाते हैं, ग्रोथ बनना शुरू हो जाती हैं, बड़ी तकलीफ़ दह हालत होती है सिफिलिस की जो सेकेंडरी और तीसरी स्टेज होती है। सिफिलिस के ऊपर मेरा बाकायदा लेक्चर भी है, आप उसको भी सुन सकते हैं। तो अगर आपको हड्डियों के हवाले से, नाक की हड्डी के हवाले से, कान की हड्डी के हवाले से कोई भी मर्ज़ आपको मिले या आपको आशुब चश्म मिले जो कि सुजाक की वजह से हमारे सामने आता है, तो वहाँ वहाँ आप काली बाई को इस्तेमाल करवा सकते हैं। फ़ीमेल में काली बाई का इस्तेमाल वेजिनाइटिस में किया जाता है। और किस वेजिनाइटिस में किया जाता है? एक तो बहुत ज़्यादा ख़ारिश पाई जा रही है और दूसरे उसके साथ जो डिस्चार्ज है वो फिर वही रस्सी बनाएगा, चिपक जाएगा और leucorrhea जो है वो येलो ग्रीन होगा और आसानी के साथ साफ़ नहीं होगा। तो ये वो चीज़ है जिसके ऊपर काली बाई जो है फोकस करती है। अब मैं आपको बताती हूँ कि हमारे पास रेस्पिरेटरी ट्रैक के हवाले से या हमारे पास हमारे एयर पैसेजेस के हवाले से कौन कौन सी बीमारियाँ आती हैं। तो सबसे पहले उसमें ये कि नाक की जो जड़ है उसमें शदीद दर्द और प्रेशर पाया जाता है। साइनसाइटिस का मर्ज़ जो है हमारे सामने आता है, इस पर भी मैं लेक्चर कर चुकी हूँ। नाक की सोजिश पाई जाती है और जितना मर्ज़ी पुराना केरा गिरने का मर्ज़ हो, केरा गिरना कहते हैं हलक में बलगम का गिरना। एक तो आप फ्रंट से नाक में से बलगम आपकी आती है और आप नाक साफ़ करते हैं, एक है कि आपके जो पिछला नाक का हिस्सा है पोस्ट नेज़ल जिसे ड्रिपिंग कहते हैं, उसे उर्दू में केरा गिरना कहते हैं, उसमें हम काली बाई को इस्तेमाल करवाते हैं। कितना ही पुराना मर्ज़ क्यों ना हो, केरा गिरने के हवाले से काली बाई जो है उसको ठीक कर जाती है। नज़ला ज़ुकाम है जिसके साथ नाक बंद हुआ है, नज़ला ज़ुकाम दब गया है, पेशेंट की सूंघने की जो हिस्स है वो ख़त्म हो गई है, नाक में बड़े बड़े लोथरे या छिलके बनते हैं, यानी गंदगी नाक के अंदर जमा हो जाती है। नाक का जो पर्दा है अगर उसमें अल्सर्स बन जाए या उसका पर्दा जो है वो ख़राब होना शुरू हो जाए, जो हमारी ये दरमियानी कार्टिलेज है जो हमारे नाक को दो हिस्सों में तकसीम करती है, उसमें इस दवा का इस्तेमाल किया जाता है। नाक के अंदर अगर polyps बन जाए तो वहाँ हम इस दवा को इस्तेमाल करते हैं। नाक में अगर कोई झिल्ली बन जाए, diphtheria की झिल्ली बन जाए या diphtheria मर्ज़ में इस दवा को इस्तेमाल किया जाता है। काली खांसी में इस दवा को इस्तेमाल किया जाता है। ब्रोंकाई के जितने भी अमराज आते हैं, जैसे bronchitis अगर आ रहा है आपको या क्रॉनिक bronchitis आ रहा है, उसमें हम काली बाई को इस्तेमाल करवाते हैं। नज़ला ज़ुकाम में जिसके साथ नाक बंद हो जाता है उसमें हम इस दवा का इस्तेमाल करवाते हैं। फिर।
इस दवा के अंदर सर्दी लगने का रुझान बहुत ज़्यादा पाया जाता है। लिहाजा अगर मरीज़ जो है ठंडी हवा से उसका नाक बंद हो जाए या उसको सर्दी लग जाए तो फिर हम इस दवा का इस्तेमाल करवाते हैं। दमा में इस दवा को इस्तेमाल करवाया जाता है, काली खांसी में इस दवा को इस्तेमाल करवाया जाता है और साइनासाइटिस की वजह से या रेनाइटिस की वजह से या नाक बंद हो जाने की वजह से अगर किसी भी वजह से सर में दर्द पाया जा रहा है तो हम काली बाई को इस्तेमाल करवाते हैं। इसके अलावा ये दवा बज़ाते ख़ुद माइग्रेन में इस्तेमाल होती है और जिस तरह मैंने आपको कहा कि ये दवा सिफिलिस के दूसरे और तीसरे दर्जे में इस्तेमाल होती है और सिफिलिस चूँकि बहुत बड़ा और वसी टॉपिक है, आप उस पर लेक्चर सुन सकते हैं। मैंने यहाँ उन, उसकी इतनी ज़्यादा तफसील नहीं दी, मुख्तसर ही नहीं मैंने आपको बयान किया है। तो फोकस किस चीज़ के ऊपर है? हमारा रेस्पिरेटरी ट्रैक, हमारे सांस की नालियाँ, हमारी एयर पैसेज, हमारे एयर पैसेजेस, हमारा नाक, हमारे नाक में बलगम का जम जाना, हमारे बलगम का हलक में गिरना, हमारे सीने में बलगम का बनना, बलगम का थूकना, जो चीज़ें भी हैं वो सारी की सारी रेस्पिरेटरी ट्रैक के हवाले से काली बाई क्रोमियम में आ जाती हैं। तो आप इस इन इमराज को काली बाई से बेहतर कर सकते हैं, ठीक कर सकते हैं। पुराना जो हलक में केरा गिरने का मर्ज़ है, आप उससे मरीज़ को निजात दिला जा, दिला सकते हैं। पोटेंसी हम कोई भी इस्तेमाल कर सकते हैं, थर्टी पोटेंसी भी इस्तेमाल कर सकते हैं, टू हंड्रेड भी, वन एम भी, आप लो पोटेंसी में टू एक्स की तरफ भी आ सकते हैं, सिक्स एक्स की तरफ भी आ सकते हैं। ये आपकी अपनी मर्ज़ी है कि आप पोटेंसी कौन सी इस्तेमाल करना चाहते हैं। ज़्यादातर ये दवा जो है थर्टी पोटेंसी में इस्तेमाल होती है। तो आपने नज़ला ज़ुकाम के हवाले से, पुराना नज़ला ज़ुकाम, पुराने नज़ला ज़ुकाम के हवाले से आपने इस दवा को नहीं भूलना है। इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह आप नाकाम नहीं होंगे। शुक्रिया।